प्रिय विद्यार्थियों, RCI Edu Hub Bansur की ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। इससे पहले की जो वीडियो हमने प्रकाश का अपवर्तन का अध्ययन किया था कि प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है, कौन कौन से एग्जाम्पल है उसके, और आज हम अध्ययन करेंगे प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। देखिए, पहले समझते हैं डायग्राम की सहायता से कि प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है। हम यहाँ पे एक डायग्राम की हेल्प लेते हैं। माना कि यहाँ ये सघन माध्यम है, माना कि सघन माध्यम में से यहाँ प्रकाश से प्रवेश कर रहा है विरल माध्यम में, क्योंकि देखो ये पानी भरा हुआ है तो सघन माध्यम है। माना कि यहाँ से कोई प्रकाश किरण चलती है जो सघन माध्यम से, और ये विरल माध्यम वायु प्रवेश करती है। ठीक है, तो ये हो गया विरल माध्यम, ये हो गया सघन माध्यम। देखिए अपन जानते हैं, और आई हमारा यहाँ आपतन कोण हो गया, हमने एन एन डैश का विलंब डाल लिया यहाँ पे, और आर हमारा रहेगा अपवर्तन कोण। जैसे प्रकाश यहाँ सघन माध्यम से विरल माध्यम प्रवेश करता है अंतरापृष्ठ पर, तो इसका अपवर्तन हो जाता है। और अपन जानते हैं कि जब वो प्रकाश किरण अगर सघन माध्यम से विरल माध्यम प्रवेश करती है तो वह अपवर्तन के पश्चात अभिलंब से दूर हट जाती है। तो आप देख पा रहे हैं यह अपवर्तन के पश्चात अभिलंब से दूर हट जाती है। चित्र इसमें देखिए, हम इस चित्र में जब इसके मान में वृद्धि करते हैं, इसका मान बढ़ाते हैं, तो अपन जानते हैं जब आपतन कोण के मान में अगर हम वृद्धि करते हैं तो निश्चित है कि अपवर्तन कोण का मान भी क्या होगा, बढ़ेगा। इसके मान में क्या होगी, वृद्धि होगी। यानी आपतन कोण का मान बढ़ाने से अपवर्तन कोण के मान में वृद्धि हो जाती है। और देखो तो जैसे हमने आपतन कोण का मान बढ़ाया और इस कंडीशन में ये जो अपवर्तन कोण है इसका मान कितना हो गया भाई, 90 डिग्री हो गया। कितना हो गया, 90 डिग्री। तो भाई इस अवस्था में ये जो हमारा आपतन कोण है इसको हम क्रांति कोण कहेंगे।
It is found that the resulting is greater than
ये कहलाएगा क्रांति कोण। भाई ये कोण क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा क्रांति कोण। अगर माने परिभाषा आ जाती है कि भाई क्रांति कोण किसे कहेंगे, तो आप इसकी परिभाषा यहां से दे सकते हैं। कैसे, कि वह विशेष अवस्था, रिपीट, वह विशेष अवस्था जब अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाता है, जब अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाता है तो उस अवस्था में विशेष जो आपतन कोण है इसको ही क्रांति कोण कहा जाता है। इसकी परिभाषा है, यहां से इसकी परिभाषा हम दे सकते हैं कि वह विशेष अवस्था जब अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाता है तो उस अवस्था में आपतन कोण को क्रांति कोण कहा जाता है। और इस क्रांति कोण को IC या इसको थीटा सी के द्वारा दर्शाया जाता है। तो IC इसका प्रतीक चिन्ह होता है। तो हमने यहाँ पे आपतन कोण के मान वृद्धि की, आपतन कोण के मान वृद्धि होते ही अपवर्तन कोण का मान भी बढ़ गया, इसके मान वृद्धि हो गई और इस अवस्था में यह 90 डिग्री हो गया। 90 डिग्री होते ही जो आपतन कोण क्रांति कोण कहलाता है। तीसरी अवस्था के हम जैसे इसका मान और बढ़ाते हैं, हम जैसे आपतन कोण के मान में और वृद्धि करते हैं, तो देखो फिर क्या होता है कि जब आपतन कोण का मान इस क्रांति कोण के मान से, यानी जब आपतन कोण का मान इस कोण से भी अधिक हो जाता है, तो प्रिय विद्यार्थियों इस अवस्था में क्या होता है, प्रकाश का इसी माध्यम में पूर्ण रूप से इसका परावर्तन हो जाता है और इस घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। और इसकी परिभाषा यहां से ही निकलेगी, कैसे कि जब प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो वह विशेष अवस्था जब आपतन कोण का मान क्रांति कोण से अधिक हो जाता है तो प्रकाश का पूर्णतया उसी माध्यम में आंतरिक परावर्तन हो जाता है, जिसको पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहा जाता है। ये इसकी परिभाषा है पूर्ण आंतरिक परावर्तन की। तो आप समझ गए, हमने डायग्राम में तीन बिंदु लिए हैं, तीन डायग्राम लिए हैं। फर्स्ट डायग्राम हमने प्रकाश किरण को सघन माध्यम से विरल में प्रवेश कराया है, इसका अपवर्तन हो जाता है, अभिलंब से दूर हट जाती है। सेकंड चित्र में हमने आपतन कोण के मान वृद्धि की है, जब आपतन कोण का मान बढ़ाया जाता है तो अपवर्तन कोण का मान बढ़ जाता है। जब अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाता है तो उस अवस्था में आपतन कोण को क्रांति कोण कहते हैं। तीसरे स्टेप में क्या है, जब आपतन कोण का मान और अधिक हो जाता है क्रांति कोण से, तो इस अवस्था में प्रकाश का पूर्ण रूप से इसी माध्यम परावर्तन हो जाता है और हम इस घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। ये था हमारा पूर्ण आंतरिक परावर्तन। प्रिय विद्यार्थियों, इसके कुछ नियम भी होते हैं, इसके नियम देखो, इसके दो नियम है। इसका पहला नियम यह है कि प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करनी चाहिए। इसकी पहली शर्त है, यदि प्रकाश किरण किसी सघन माध्यम से किसी विरल माध्यम में प्रवेश करता है तो ही ये घटना हो सकती है, अन्यथा नहीं होगी। तो पहली शर्त है इसकी कि प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए प्रकाश का किसी सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करना जरूरी है। नियम सेकंड इसका यह है कि प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए आपतन जो कोण का मान है ये क्रांति कोण से अधिक होना चाहिए। भाई अगर आपतन कोण का मान क्रांति कोण से अधिक होगा तो ही ये घटना हो सकती है, अन्यथा नहीं होगी। इसलिए इसकी सेकंड शर्त है, इसका दूसरा नियम यही है कि आपतन को जो कोण का मान है वो क्रांति कोण से अधिक होना चाहिए। तो इसके दो नियम हैं। तो ये हमारा टॉपिक था पूर्णांतरिक परावर्तन। तो हमने इसके द्वारा हमने समझ लिया इस डायग्राम को, इसके नियम ही पढ़ चुके हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.